मूवी की शुरुआत में हमें वॉइस ओवर के साथ एक न्यूज रिपोर्ट दिखाई जाती है कि यूएस की दो ऑयल एंड गैस कंपनीज के बीच एक मर्जर होने जा रहा है और न्यू कंपनी का नाम होगा कॉनेक्स किलन कॉर्पोरेशन, जो कि वर्ल्ड की 5th largest oil and gas company होगी। और इस स्टेप का असर लगभग 160 कंट्रीज के 37,000 से भी ज्यादा वर्कर्स पे पड़ेगा। इस न्यू कंपनी का रेवेन्यू कई कंट्रीज के ग्रॉस रेवेन्यू से भी ज्यादा होगा और ये कंपनी वर्ल्ड की 23rd largest economy बन जाएगी। और कॉनेक्स के सीईओ ली जेनस और किलन के सीईओ जिमी पॉप इस मर्जर के लिए हाथ मिला चुके हैं। इसके बाद हमें डीन वाइटिंग नाम का आदमी दिखाया जाता है जो कि एक लॉ फर्म का हेड है। डीन अपने आदमी बेनेट हॉलिडे को अपने पास बुलाकर बताता है कि कॉनेक्स ऑयल कंपनी हमारी क्लाइंट है। उन्होंने पर्शियन गल्फ में नेचुरल गैस का बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट हाल फिलहाल में गवा दिया है और अब वो कॉन्ट्रैक्ट एक चाइनीज कंपनी को मिल चुका है। और इसी बीच किलन नाम की छोटी सी कंपनी ने कैसे भी करके कजाकिस्तान में एक ऑयल फील्ड के राइट्स हासिल कर लिए हैं और ये ऑयल फील्ड दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल फील्ड्स में से एक है। अब हमारी क्लाइंट कॉनेक्स कंपनी जिसने इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट गवा दिया, वो इस छोटी सी किलन कंपनी को मर्ज करना चाहती है, मगर यहाँ पर यूएस का डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस अपनी टांग अड़ा रहा है। वो इन्वेस्टिगेट कर रहा है कि इतना बड़ा ऑयलिंग माइनिंग कॉन्ट्रैक्ट किलन जैसी कंपनी को कैसे मिल सकता है और इस वजह से कॉनेक्स और किलन का मर्जर रुका पड़ा है। डीन बेनेट से बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम किलन कंपनी के बारे में अच्छे से पता लगाओ कि उन्होंने ये राइट्स आखिर हासिल कैसे किए हैं और जो भी पता चले उसके बारे में मुझे रिपोर्ट करो, और वो भी डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के पता लगाने से पहले। इसके बाद हमें ईरान में तेहरान का सीन दिखाया जाता है जहां CIA का फील्ड ऑपरेटिव बॉब दो ईरानियन आर्म्स डीलर के पास आया हुआ है और यहाँ पर एक आर्म्स डील होने वाली है। मगर बॉब देखता है कि एक डीलर एक वेपन केस को एक इजिप्टियन आदमी को सौंप आया है और दूसरे वेपन केस को ये लोग एक कार में लोड करने लगते हैं। असल में इन वेपन केस में एंटी टैंक मिसाइल्स हैं। जब बॉब यहाँ से निकल के जा रहा होता है तभी आर्म्स डीलर की कार में जोरदार ब्लास्ट होता है और इस सब के बारे में बॉब अपने सुपीरियर को रिपोर्ट करता है, मगर उसके सुपीरियर काफी नर्वस हैं क्योंकि बॉब उस मिसाइल को ढूंढने में लगा हुआ है जिसे डीलर्स ने एक इजिप्टियन को बेचा है। CIA का एक सुपीरियर कहता है कि बॉब की इस छानबीन से काफी लोग नाखुश हैं और हमें बॉब को वापस बुला लेना चाहिए। इसके बाद बॉब को फील्ड जॉब से वापस बुलाकर डेस्क जॉब देने का डिसाइड कर लिया जाता है, मगर एक मीटिंग के दौरान बॉब कुछ ज्यादा ही बोल जाता है और काफी सारे हायर अप्स उसे खुश नहीं है और अब बॉब भी काफी वरिड है कि CIA अब उसे किस जगह पे फेंकने वाली है। इसके बाद कॉनेक्स ऑयल कंपनी का मीटिंग हॉल दिखाया जाता है जहां पर किलर कंपनी का सीईओ जिमी पोप काफी फुदक रहा होता है कि दुनिया की टॉप लेवल ऑयल कंपनीज जिस प्रोजेक्ट को हासिल नहीं कर पाई उसे किलर ने हासिल करके दिखाया। फिर कॉनेक्स कंपनी का कंसल्टेंट सिडनी हैवेट सभी के सामने बेनेट हॉलिडे को दिखाकर बताता है कि मिस्टर हॉलिडे मेरे एसोसिएट हैं और ये कॉनेक्स और किलन का मर्जर स्मूथली करवाने में हमारी हेल्प करेंगे। एक फ्लाइट के दौरान सिडनी बेनेट को बताता है कि अगर ये मर्जर हो जाए तो हम लोग मालामाल हो जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ पर्शियन गल्फ में कॉनेक्स के कुछ वर्कर दिखाए जाते हैं। उन्हें उनका सुपीरियर बताता है कि अब हर उस वर्कर को निकाला जा रहा है जो कि इलीगल इमिग्रेंट्स हैं। अब काफी सारे वर्कर काफी परेशान हैं क्योंकि उन्हें अब तक रोटी कपड़ा मकान सब कॉनेक्स ही प्रोवाइड कर रहा था, मगर अब उन्हें यहाँ से निकाला जा रहा है, तो अब उनका क्या होगा। और इन्हीं वर्कर्स में सलीम और उसका बेटा वसीम भी शामिल हैं। इसके बाद हमें जेनेवा का सीन दिखाया जाता है जहां पर ब्रायन वुडमैन अपनी फैमिली के साथ नाश्ता कर रहा है। असल में ब्रायन एक अमेरिकन एनर्जी एनालिस्ट है। ब्रायन को उसका सुपीरियर एक पार्टी के बारे में बताता है जो कि मार्बेला स्पेन में होने वाली है और उसे ऑर्गेनाइज करने वाला आदमी है पर्शियन गल्फ किंगडम का किंग, जिसका नाम हामिद अल सुबाई है। मगर ब्रायन हेजिटेट कर रहा होता है तो उसका सुपीरियर बोलता है कि तुम अपनी फैमिली भी वहां पर लेके चले जाओ और खूब एंजॉय करो। इसके बाद ब्रायन अपनी फैमिली के साथ मार्बेला स्पेन पहुंच जाता है और वहां खूब एंजॉय करता है। रात को किंग का एक आदमी ब्रायन को बताता है कि मिस्टर ब्रायन, हम माफी चाहेंगे, किंग तबीयत खराब होने की वजह से आपसे नहीं मिल पाएंगे, मगर आपकी कंपनी का प्रस्ताव हम जरूर सुनना चाहेंगे। तो ब्रायन अपनी कंपनी के एनालिसिस इन्हें बताता है। इसके बाद एक रूम में किंग का छोटा बेटा प्रिंस मेशल अल सुबाई किंग और काफी लोगों को पार्टी की फुटेज दिखाता है और इसी वक्त स्विमिंग पूल में एक इलेक्ट्रिक फॉल्ट हो जाता है जिससे पूरी स्विमिंग पूल में पानी में बिजली दौड़ने लगती है और पूल के बाहर ब्रायन का बेटा काफी बच्चों द्वारा मोटिवेट किए जाने पर स्विमिंग पूल में जंप लगा देता है और वो बेचारा मारा जाता है। इसके बाद ब्रायन के बेटे का फ्यूनरल होता है और ये लोग काफी दुखी हैं। एक दिन ब्रायन को उसका बॉस बताता है कि प्रिंस नासिर का कॉल आया था, वो तुमसे मिलना चाहते हैं। वहीं पर्शियन गल्फ में जॉब से निकाले गए वर्कर्स की बुरी हालत हो रखी है। वसीम और उसके फादर भी बेरोजगार हैं। वसीम कई जगह पे काम ढूंढने की कोशिश करता है मगर कहीं भी काम नहीं मिलता। एक आदमी बोलता है कि क्यों ना तुम अरबिक लैंग्वेज लिखना पढ़ना सीख लो, शायद तुम्हारा काम बन जाए। तो वसीम और उसके साथी एक मदरसा ज्वाइन कर लेते हैं ताकि वो लोग अरबिक सीख सकें, जिससे उन्हें बेटर जॉब मिल सकती है। जब वसीम और उसके दोस्त फुटबॉल खेल रहे होते हैं तभी इनकी मुलाकात एक आदमी से होती है। ये वही आदमी है जिसे तेहरान में आर्म्स डीलर ने एंटी टैंक मिसाइल बेची थी और ये भी इनके साथ खेलने लगता है और खेल खेल में ही इनका दोस्त बन जाता है। इसके बाद हमें यूएस का डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस दिखाया जाता है जहां Bennett US attorney Donald Ferris से मिलता है। डोनाल्ड पूरी तरह से कन्विंस्ड है कि किलन कंपनी ने किसी को घूस देकर कजाकिस्तान में ड्रिलिंग राइट्स हासिल किए हैं, वरना उनकी इतनी हैसियत नहीं है कि उन्हें कजाकिस्तान में इतने बड़े ऑयल फील्ड के ड्रिलिंग राइट्स मिल सकें। डोनाल्ड बेनेट से कहता है कि मैंने सुना है कि तुम सिडनी हैविट के साथ काम करते हो, उसे संभल के रहना, वो अच्छा आदमी नहीं है। और इस सब के बारे में बेनेट सिडनी को इन्फॉर्म करता है कि डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस काफी कॉन्फिडेंट है कि वो लोग किलन कंपनी का करप्शन पकड़ लेंगे, हो सकता है कि उनके पास कोई इन्फॉर्मर हो। इसके बाद डीन वाइटिंग किंग के छोटे बेटे मैशल से मिलता है। असल में किंग का बड़ा बेटा नासिर एक काबिल और एम्बिशियस प्रिंस है। तो डीन मैशल को उकसा रहा होता है और बोलता है कि मैशल, कि क्या तुम अगले किंग नहीं बनना चाहते, जिस पर मैशल कोई भी जवाब नहीं देता। तो डीन टॉन्ट करता है, तुम किंग बनोगे भी कैसे, तुम्हारा भाई इतना काबिल जो है, मगर हम तुम्हें अगला किंग बना सकते हैं और इसके लिए तुम्हें अमेरिका के हित में काम करना होगा। वहीं दूसरी तरफ ब्रायन भी ईरान पहुंच जाता है क्योंकि उसे प्रिंस ने मिलने के लिए बुलाया था। प्रिंस नासिर ब्रायन को बताता है कि मेरे पिता ने मरबेला के स्टेट को डिस्ट्रॉय करवा दिया है जहां पर तुम्हारा बेटा खत्म हुआ था। प्रिंस कहता है कि हम तुम्हारे बेटे की याद में तुम्हारी फर्म को $75 मिलियन के ऑयलिंग राइट्स देने वाले हैं और मैं तुम्हें $100 मिलियन और एक्स्ट्रा दूंगा अगर तुम मेरे इकोनॉमी एडवाइजर बन जाओ। तो इसके लिए ब्रायन मान जाता है और अपने हिसाब से बेस्ट एडवाइस देने लगता है और बताता है कि आपको ऑयलिंग राइट्स कैसे कंट्रोल करना चाहिए और अगर आप ट्रांसपोर्ट रूट्स में जरा सा फेरबदल कर लो तो आपका खर्चा आधा और प्रॉफिट डबल हो जाएगा। वहीं दूसरी तरफ बॉब को उसकी सुपीरियर जेन बुलाकर बताती है कि तुम्हें फिर से फील्ड जॉब पर जाना होगा। सुपीरियर बताती है तुम्हारा अगला टारगेट प्रिंस नासिर होगा। प्रिंस नासिर काफी सारे टेररिस्ट ग्रुप को फाइनेंस करता है और इसी ने ही मोहम्मद शेख अगीजा को काम पर रखा था और अगीजा वही आदमी है जिसे तेहरान में ईरानियन आर्म्स डीलर ने एंटी टैंक मिसाइल बेची थी। और प्रिंस नासिर बेरूत जा रहा है और बॉब तुम बेरूत में पहले भी काम कर चुके हो। और इसके बाद बॉब स्टैन गॉफ नाम के आदमी से मिलता है। स्टैन ex-CIA agent है। जब स्टैन को पता चलता है कि बॉब बेरूत जा रहा है तो वो बॉब को वार्न करता है कि इस मिशन को शुरू करने से पहले तुम हिजबुल्लाह से जरूर मिलना और अपना मैटर उनसे क्लियर करना ताकि उन्हें ये न लगे कि तुम उनके खिलाफ कुछ करने वाले हो। इसके बाद हमें हिजबुल्लाह का इलाका दिखाया जाता है जहां पे हर तरफ हिजबुल्लाह के लोग गन लेकर तैनात हैं। बॉब भी यहाँ तक पहुंच जाता है जहां उसे हिजबुल्लाह के लोग पकड़ लेते हैं और उसे अपने लीडर के पास ले जाते हैं। बॉब फिर लीडर के सामने अपनी रिक्वेस्ट रखता है कि मुझे मुसाबी नाम के मर्सनरी की जरूरत है और मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि मेरी हिजबुल्लाह में कोई भी रुचि नहीं है और मैं किसी भी तरह से हिजबुल्लाह के खिलाफ एक्शन नहीं लूंगा। तो लीडर बोलता है कि तुम्हारा यहाँ पे स्वागत है और हम तुम्हें यहाँ पर सेफ पैसेज देते हैं। बॉब फिर मुसाबी से मिलता है और उसे प्रिंस नासिर के पिक दिखाकर बोलता है कि इसे अगवा करो और इसे मार दो और मुसाबी इसके लिए मान जाता है। प्रिंस नासिर भी बेरूत आया हुआ है और उसके साथ ब्रायन भी है। प्रिंस वगैरह एक जगह बैठे हुए होते हैं तो बॉब भी पास वाली टेबल पर बैठा अपना खाना खा रहा था और इन पर नजर बनाए हुए था। मगर जब बॉब अपना खाना फिनिश करता है तो वो देखता है कि सभी लोग यहाँ से गायब हो चुके हैं, तो उसे शक होने लगता है और वो अपने होटल रूम तक आ जाता है। और इसी वक्त होटल के बाहर दो कार आती हैं और कुछ लोग बॉब के रूम तक पहुंचकर उसे पकड़ लेते हैं। और जब बॉब को होश आता है तो वो देखता है कि उसे तो मोसाबी ने ही किडनैप कर लिया था। मोसाबी फिर बॉब को टॉर्चर करने लगता है। असल में मोसाबी अब ईरानी एजेंट बन चुका है और वो जानना चाहता है कि बॉब ने प्रिंस नासिर को मारने के लिए किस किस को हायर किया है। जब मोसाबी बॉब को मारने वाला था तब हिजबुल्लाह का लीडर यहाँ पर आ जाता है और बॉब को बचा लेता है, यह कहकर कि बॉब को हमने सेफ पैसेज का वादा जो किया है। वहीं दूसरी तरफ मोहम्मद शेख अगीजा वसीम वगैरह का अच्छा दोस्त बन चुका था। वो वसीम को एक केस दिखाता है जिसमें वही एंटी टैंक मिसाइल थी। वहीं दूसरी तरफ बॉब का फिर इलाज होता है और अब बॉब के सुपीरियर्स काफी घबराए हुए हैं क्योंकि मुसाबी अब खबर फैला रहा है कि CIA Prince Nasir को मारना चाहती है। तो ये दोनों सुपीरियर CIA के डायरेक्टर के पास जाकर सारा मैटर बताते हैं। तो डायरेक्टर कहता है कि बॉब से दूरी बना लो, ऐसे शो करो कि हम तो बॉब को जानते भी नहीं है और उसने हमारे लिए कभी भी कोई काम नहीं किया है, उस पर चार्जेस लगाओ, झूठे सच्चे कैसे भी, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मगर बॉब को CIA से बिल्कुल अलग कर दो। बॉब ने कुछ समय पहले दो लोगों को मारा था, वो असल में आर्म्स डीलर के बजाय ईरानियन एजेंट थे और उनकी मौत का इल्जाम बॉब पर ठोक दो।
और ये भी साबित कर दो कि प्रिंस नासिर को मारने का काम बॉब को किसी और ने सौंपा था। फिर बॉब से उसके सभी पासपोर्ट वगैरह ले लिए जाते हैं। इसके बाद प्रिंस नासिर अपने पिता से मिलने जाता है, मगर उसे उनसे नहीं मिलने दिया जाता, यह कहकर कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है। मगर असल में प्रिंस नासिर ये समझ चुका था कि अमेरिका उसे खतरा मानता है और अमेरिका उसके पिता पर प्रेशर बना रहा है कि उसके पिता अगला किंग नासिर के छोटे भाई मैशल को बना दें। असल में नासिर का छोटा भाई इतना भी स्मार्ट नहीं है और उसे आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। प्रिंस नासिर काफी नाखुश है और वो ब्रायन को बताता है कि वो ईरान की इकोनॉमी को सुधारना चाहता है। वो ईरान से यूरोप तक ऑयल पाइपलाइन बिछाना चाहता है ताकि ईरान ग्रो कर सके, मगर ऐसा बहुत से लोग होते हुए नहीं देखना चाहते। प्रिंस नासिर बताता है कि जब चाइना ने ऑयलिंग राइट्स के लिए सबसे ज्यादा बोली लगाई थी तो मैंने इसके लिए मंजूरी दे दी थी, मगर इसके लिए मुझे आतंकवादी घोषित किया जा रहा है और मेरे नाम न जाने कितने टेररिस्ट ग्रुप से जोड़े जा रहे हैं। डीन वाइटिंग जो कि मेरे भाई को सपोर्ट कर रहा है, उसने मेरे फादर पर प्रेशर बनाया है कि चाइनीज कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया जाए। नासिर बोलता है कि ब्रायन, हमें इस तरह से क्यों दबाया जा रहा है, हमारी विरासत को क्यों निचोड़ा जा रहा है, हम अपना ही तेल अपनी मर्जी से क्यों नहीं बेच सकते। और ये सुनकर ब्रायन भी काफी दुखी है और वो ये सब बातें अपनी वाइफ को भी बताता है, मगर उसकी वाइफ काफी अपसेट है कि ब्रायन उन लोगों के साथ काम कर रहा है जिनके यहाँ पर उसके बेटे की डेथ हुई थी। वो कहती है कि ब्रायन, प्रिंस ने तुम्हें 75 मिलियन क्या दे दिए, तुम तो सब कुछ भूलकर उसके फैन हो गए। ब्रायन की वाइफ बोलती है कि मैं अपने बेटे को लेकर यूएस जा रही हूँ और ये सुनकर ब्रायन कहता है कि तुम्हें जो ठीक लगे करो। इसके बाद हमें बेनेट दिखाया जाता है जो कि कॉनेक्स और किलन के रिकॉर्ड चेक कर रहा होता है और उसे इस सब में एक वायर ट्रांसफर फंड के बारे में पता चलता है जो कि टेक्सास के ऑयल मैन डैनी डेल्टन और कजाकिस्तान के ऑफिशियल्स के बीच में हुआ था। तो वो कॉनेक्स किलन के रिप्रेजेंटेटिव्स को अपनी डिस्कवरी के बारे में बताता है कि किलन ने डेल्टन के थ्रू कजाकिस्तान के रिसोर्स मिनिस्टर नूरजा डेटाएव को ब्राइब किया था और इस तरह किलन कंपनी को ऑयलिंग राइट मिल गए। मगर किलन और कॉनेक्स के रिप्रेजेंटेटिव ऐसे बिहेव करते हैं जैसे उन्हें कुछ भी पता नहीं है, मगर असल में उन्हें सब कुछ पता था। जिमी पोप डैनी डेल्टन को डिफेंड करने का ट्राई करता है मगर उस पर कोई भी ध्यान नहीं देता। इसके बाद बेनेट डैनी डेल्टन से मिलता है मगर उसकी बात सुनकर डेल्टन भड़क उठता है और कहता है कि क्या तुम मुझ पर करप्शन के चार्जेस लगाओगे? भूलो मत, मेरे इसी करप्शन की वजह से वो ऑयलिंग राइट्स एक अमेरिकन कंपनी को मिले हैं, न कि किसी रशियन या चाइनीज कंपनी को। अगर मेरे करप्शन से अमेरिका को फायदा पहुंचता है तो मेरा ये काम बिल्कुल सही है। पूरी दुनिया करप्शन पे ही तो चल रही है। बेनेट फिर इस सब के बारे में सिडनी हैविट को बताता है तो सिडनी हैविट काफी खुश है कि काम बन गया, सारा इल्जाम डेल्टन पे थोप दो और फिर डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस अपनी इन्वेस्टिगेशन बंद कर देगी। हो ना हो डेल्टन की वजह से अमेरिका को ही फायदा हुआ है। एक दिन जब बेनेट जॉगिंग कर रहा होता है तो यूएस अटॉर्नी डोनाल्ड उसे अपने पास बुलाकर कहता है कि मुझे पता चला है कि तुम्हारे पास किलन कंपनी के फ्रॉड के बारे में कुछ जानकारी है। और डोनाल्ड के फोर्स करने पर बेनेट बोलता है कि ये काम डैनी डेल्टन का है और उसके इस एक्शन का कोनेक्स और किलन दोनों ही कंपनी में किसी को कुछ भी पता नहीं है। तो डोनाल्ड कहता है कि डेल्टन काफी नहीं है, अगर तुम चाहते हो कि डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस किलन को इन्वेस्टिगेट करना बंद करके कोनेक्स और किलन का मर्ज हो जाने दे तो तुम्हें किसी बड़े नाम को सामने लाना होगा। वहीं जब बॉब कंप्यूटर पर अगीजा के बारे में सर्च कर रहा होता है तो एक्सेस डिनाइड शो कर रहा होता है और नोटिस आता है कि इसे इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है। बॉब अपने सुपीरियर फ्रेड से पूछता है कि फ्रेड, मुझे क्यों इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है? मैंने CIA के सभी रूल्स रेगुलेशन फॉलो किए हैं और उनके सारे मिशंस भी किए हैं और मैं अपने लास्ट मिशन पर लगभग मर ही गया होता। मुझे सब कुछ करके क्या मिला? CIA मुझे ही इन्वेस्टिगेट कर रही है और मुझ पर क्रिमिनल चार्जेस लगाए जा रहे हैं। ये सब मेरे साथ क्या हो रहा है? मगर फ्रेड कोई भी जवाब नहीं देता। इसके बाद प्रिंस नासिर अपने फादर से जाकर पूछता है कि पिताजी, आप अगला किंग किसको बनाने वाले हैं? तो उसके पिता बोलते हैं कि मैं थक चुका हूँ और अगला किंग तुम्हारा भाई बनेगा, जिस पर प्रिंस नासिर काफी नाखुश है। नासिर अपने लोगों के साथ मिलकर उनसे राय मशवरा लेता है। तो एक आदमी बोलता है कि तुम्हारे भाई को अमेरिकन्स का सपोर्ट है और यहाँ अमेरिका के 10,000 से भी ज्यादा वेल ट्रेन्ड सोल्जर्स मौजूद हैं। नासिर कहता है और यही वजह है कि मेरे पिता को अमेरिकन्स के प्रेशर में आकर मेरे भाई को नेक्स्ट किंग बनाना पड़ रहा है और इनकी बातों से लगता है कि ये लोग रिबेल करने वाले हैं। वहीं बॉब अपने ex-CIA friend stand से मिलकर पूछता है कि मुझे आखिर CIA क्यों इन्वेस्टिगेट कर रही है? तो स्टैन बताता है कि CIA और कुछ लोग काफी वरिड हैं कि कहीं तुम प्रिंस नासिर के असैसिनेशन अटेम्प्ट के बारे में अपना मुंह ना खोल दो। और बॉब के बार बार रिक्वेस्ट करने पर स्टैन बता देता है कि ये सब डीन वाइटिंग का काम है, वो काफी बड़ा आदमी है और उसकी काफी ऊपर तक पहुंच है। बॉब फिर डीन को मिलने के लिए बुलाता है और कहता है कि मुझे इन्वेस्टिगेट करना बंद करवाओ और मेरे पासपोर्ट लौटाओ, वरना मैं गारंटी देता हूं कि तुम्हारी वाइफ और बेटा गायब हो जाएंगे और कसम से उनकी डेड बॉडीज किसी को भी नहीं मिलेंगी। और डीन डरकर बॉब की बात मान जाता है। वहीं मोहम्मद शेख अगीजा वसीम से आकर मिलता है और उसे अपने एक काम के लिए राजी कर लेता है। असल में अगीजा ने वसीम को कॉनेक्स केलन के एक टैंकर को ब्लास्ट करने के लिए राजी कर लिया है और वसीम ऐसा करता भी है। वो एक फिशिंग बोट लेकर टैंकर में घुसा देता है। वहीं बेनेट केलन के CEO Jimmy pope को बताता है कि डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस को एक और नाम चाहिए, मेरा मतलब उन्हें एक बड़ा नाम चाहिए, डेल्टन से काम नहीं चलेगा। तो जिमी पोप हिंट देकर कहता है कि अगर मैं ये कहूँ कि इस सब में तुम्हारी फर्म का एक बड़ा आदमी शामिल है, अगर उसे फंसा दें तो कैसा रहेगा? तो बेनेट इसके लिए मान जाता है। असल में डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस भी चाहता है कि कॉनेक्स और किलन का मर्जर हो जाए, बस ये लोग ये दिखावा करना चाहते हैं कि उन्होंने इतनी प्रॉफिटेबल सिचुएशन में भी क्रिमिनल एक्ट के तहत क्रिमिनल्स को सजा दिलवाई है। बेनेट और सिडनी हैविट फिर कॉनेक्स के CEO ली जेनस से मिलते हैं, जहां पर बेनेट जेन्स को सिडनी हैविट की एक सीक्रेट डीलिंग के बारे में बताता है जो उसने कॉनेक्स किलन के मर्जर के दौरान की थी।
ये लोग डैनी डेल्टन के साथ सिडनी को भी बलि का बकरा बना रहे हैं। वहीं अब प्रिंस नासिर अपने काफिले के साथ कहीं जाने की तैयारी में था और इसी काफिले का एक आदमी CIA को इसके बारे में रिपोर्ट कर देता है कि Prince Nasir silver Range Rover में जा रहा है और प्रिंस के काफिले पर सैटेलाइट से नजर रखी जा रही है। वहीं दूसरी तरफ बॉब भी यहाँ तक पहुंच जाता है और प्रिंस के काफिले को रुकवाकर प्रिंस के असैसिनेशन प्लान के बारे में बताना चाहता है, मगर इसी दौरान CIA का एक लीडर फायर करने के ऑर्डर दे देता है और इनका ड्रोन पायलट अपने ड्रोन से प्रिंस की कार को उड़ा देता है, जिससे प्रिंस और उसकी फैमिली ऑन स्पॉट मारी जाती है। इस काफिले में ब्रायन भी शामिल था, मगर वो दूसरी गाड़ी में होने के कारण यहाँ से बच जाता है और वो यहाँ से निकल जाता है। वहीं दूसरी तरफ एक सेरेमनी में न्यू कंपनी कॉनेक्स किलन कॉर्पोरेशन के CEO को oil man of the year का अवार्ड दिया जाता है। इन लोगों ने डैनी डेल्टन और सिडनी हैविट की बलि चढ़ा दी और डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने इनके मर्जर के लिए मंजूरी दे दी। और इस सेरेमनी के दौरान न्यू किंग मेशल अल सुबाई भी यहाँ पे मौजूद था। असल में अमेरिका ने प्रिंस नासिर को इसलिए मरवा दिया क्योंकि नासिर अमेरिका को अपने आर्मी ट्रूप ईरान में डिप्लॉय करने नहीं दे रहा था और वो ऑयल माइनिंग राइट्स को भी सिर्फ हाईएस्ट बिडर को देना चाहता था। तो इस कारण उन्होंने नासिर के छोटे भाई मैशल को किंग बनवा दिया, जिसे कंट्रोल करना ज्यादा आसान था। और मूवी के एंड में ब्रायन भी अपनी फैमिली के पास लौट आता है। सो गाइस, आपने मूवी में देखा कि पैसे के चक्कर में लोग आखिर किस हद तक जा सकते हैं और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। Thanks for watching.